हे क्लैशर्स, कैसे हो आप लोग? अगर आप लोग clash of clans 2024 में प्ले कर रहे हो तो आज मैं आपको clash of clans के top 5 beginner tips and trick बताऊंगा, जिससे आप आगे जो गलती कर सकते हो उसे आप अवॉइड कर पाओगे और अपने बेस को एज सुन एज पॉसिबल जल्दी मैक्स कर लोगे। वेल, आगे बढ़ने से पहले क्लासेस अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और यहाँ पे सबसे पहले टिप्स की बात करें क्लासेस, तो यार कोई भी हालत में ना आपको अपने जिम्स को इन्वेस्ट नहीं करना है किसी बिल्डिंग के अपग्रेडेशन पे, आर्मी ट्रेनिंग पे या किसी भी चीज पे। जिम्स आपका मोस्ट प्रीसियस क्रेडिट है, जो कि एक रिसोर्स के तौर पे आप मान सकते हो, जो कि आपके बिल्डर्स को निकालने में हेल्प करेगा। तो 5 बिल्डर आप अपने जेम्स को इन्वेस्ट करके आप निकाल सकते हो और छठा बिल्डर आप लोगों का निकलेगा आगे जा करके आपके बिल्डअप बेसिस से। तो जेम्स जब तक 5 बिल्डर आप निकाल ना लो तब तक आपको अपने जेम्स को बर्बाद नहीं करना है। दूसरे tips and trick की बात करें क्लासेस, तो यार आपका मैजिकल आइटम अगर आप थोड़ा सा हाई टाउन हॉल में जाओगे तो यहाँ पे लीग शॉप ओपन होकर के आ जाएगा और लीग शॉप में आप कोई भी मैजिकल आइटम ले सकते हो, ठीक है, जो भी यहाँ पे अवेलेबल है। बट आप लोग यहाँ पे काफी लोग ये गलती कर देते हो कि hammer of fighting, hammer of building जैसे बुक्स को आप रिफर कर लेते हो, जो कि बिल्कुल आपको वैल्यू नहीं प्रोवाइड करेगा। जब तक आप टाउन हॉल 12 हो तब तक 1 से लेकर टाउन हॉल 12 तक buildup potion one of the most valuable magical item है और बिल्डअप पोशन का सबसे बेस्ट इस्तेमाल होगा अपने सारे बिल्डर्स को बिजी करके बिल्डअप पोशन का यूज करना। और हायर टाउन हॉल में मैक्सिमम आप अपने हीरोज को अपग्रेड कर दो और उसके बाद बिल्डअप पोशन को यूज करो, सबसे बेस्ट वैल्यू मिलेगा टिल टाउन हॉल लेवल 12 तक क्लासेस। नंबर 3 की बात करें क्लासेस, तो आप लोग को प्रायोरिटीज देना है सबसे पहले ऑफेंस को अपग्रेड करने में, फिर डिफेंस को अपग्रेड करने में। अब ऑफेंसेस बिल्डिंग में आपका आ जाता है सबसे पहले clan castle, army camp, laboratory, spell factory, सब जैसे जो बिल्डिंग होते हैं, स्टोरेजेस जैसे बिल्डिंग जो होते हैं, ये सारे बिल्डिंग आपके ऑफेंसेस में आ जाते हैं। लाइक ब्लैक स्मिथ सब भी आ जाता है जो आपके अटैकिंग में हेल्प करे, डिफेंस में नहीं क्लासेस। ओके, तो वैसे बिल्डिंग्स को सबसे पहले अपग्रेड करना। Number 4 tips and trick की बात करें क्लासेस, तो काफी सारे लोग इस चीज का इस्तेमाल नहीं करते होंगे। यहाँ पे कोई भी आर्मी आप यूज कर लो, मैं तो काफी एक्सपीरियंस है तो चलो मैं आर्मी का नाम भी लिख लेता हूँ, मुझे याद हो गई है। बट अगर आप कोई भी न्यू आर्मी सेट करते हो, यहाँ पे कहीं से कॉपी करते हो या खुद भी बनाते हो, तो उससे रिलेटिव आपको सीसी में क्या ट्रुप्स लेना है उस चीज के लिए आप लोग यहाँ पे जो पेंसिल का आइकन बना हुआ है ना, आर्मी कैंप पे जाओ, यहाँ पे इरेज करो। जैसे इसमें मुझे 2 येटी लेना है, ओके, ये मतलब जो सीसी ट्रुप्स में आपको इस आर्मी के साथ क्या लेना है ना, वो चीज याद रखने के लिए आप यहाँ पे रिनेम आर्मी में उस चीज का मतलब जो भी आप लेना चाहो वो चीज़ यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ यहाँ से आपको याद रहेगा। नंबर फाइव, अगर कोई भी डाउट आता है in game like town hall ten में कितने लेवल तक हीरो अपग्रेड होंगे, ठीक है। वैसे कोई भी डाउट अगर इन गेम कुछ भी आता है तो हम लोग जैसे क्रिएटर तो आपको सपोर्ट करते ही, अप टू डेट रखते ही clash of clans में, बट अगर आप कुछ वेबसाइट्स को रिफर करोगे तो आपको इंस्टेंट परफेक्ट रिजल्ट भी मिल सकता है। उनमें से one of the most accurate website Clash Ninja में से एक है, clash of clans फैंडम में से एक है, क्लैश चैम्प वाली वेबसाइट्स भी काफी अच्छी वर्क करती है। काफी सारी वेबसाइट्स मिलेंगी जहां पे इन इंफॉर्मेशन को आप ग्रैब कर सकते हो। ओके क्लासेस, सारी इंफॉर्मेशन इस जगह आपको देखने को मिल जाएंगी। और इसी के साथ साथ आप मेरे साथ साथ और भी clash of clans के क्रिएटर्स को फॉलो कर सकते हो जो कि आपको अप टू डेट डेफिनेटली रखेंगे। और साथ में हम लोग के WhatsApp Channel को भी आप ज्वाइन कर सकते हो जहां पे कोई भी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन आता है तो डायरेक्टली मैं आप लोग से शेयर करता हूं। तो मिलते रहेंगे इस तरह के और भी new amazing clash of clans के वीडियोस के साथ। Bye clashers, have a good day, clash on.